अभी हम यहाँ पे पढ़ेंगे image formation in a plane mirror, कि यहाँ पे जो plane मिरर है वहाँ पे जो इमेज बनती है वो यहाँ पे कैसे बनती है, या इसको बोल सकते हैं FormationOfImage in a plane mirror। बात हमारी एक ही होगी। तो इसको यहाँ पे करते हैं डिस्कस। तो यहाँ पे एक हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट यहाँ पे हमारा कुछ भी हो सकता है, टेबल हो सकती है, चेयर हो सकती है, पर्सन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। और ये यहाँ पे जो ब्लैक कलर का, ये यहाँ पे क्या है, हमारा मिरर है। मैं यहाँ पे इसके पीछे कोटिंग कर देता हूँ, क्योंकि मिरर के पीछे यहाँ पे क्या होती है, कोटिंग होती है, नहीं तो वो ट्रांसपेरेंट ग्लास जैसे काम करेगा। तो ये हमारा यहाँ पे क्या है, ये हमारा यहाँ पे है plane मिरर। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हमारा यहाँ पे क्या है, plane मिरर है। और ये ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर मतलब यहाँ पे हम इसको देख रहे हैं, यहाँ पे एक पर्सन खड़ा है और इसको यहाँ पे देख रहा है, इसको यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, ऑब्जर्वर बोलेंगे। तो यहाँ पे मैं एक आई बना देता हूँ, जिससे हम यहाँ पे पता चल जाएगा यहाँ पे कोई देख रहा है। ये हमने यहाँ पे एक आई बना दी, तो ये हमारे यहाँ पे क्या बन गया, एक ऑब्जर्वर बन गया। और ये हमारा ऑब्जेक्ट है। अगर ये हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा है तो यहाँ पे हम इसको देख सकते हैं। मान लो कि यहाँ पे एक हमारा ऑब्जेक्ट है ओ, और ये हमारा जो पहला इंसिडेंट रे है ये पड़ेगा हमारा ए पे, और दूसरा जो हमारा इंसिडेंट रे है वो यहाँ पे पड़ेगा बी पे, ठीक है। और ऑब्जर्वर का यहाँ पे मान लेते हैं ये हमारे यहाँ पे क्या है, एक्स है, और ये हमारे यहाँ पे क्या है, वाई है। इसको हम यहाँ पे रियल रेज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको यहाँ पे, रियल रेज भी बोलते हैं। तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे ओ पे है और ऑब्जर्वर यहाँ पे एक्स से भी देख सकता है और वाई से भी देख सकता है सेम ऑब्जेक्ट को। अब यहाँ पे हमें क्या बताना है, जो इसकी ऑब्जेक्ट की एक्चुअल इमेज बन रही है वो यहाँ पे क्या बन रही है, कहाँ पर बन रही है, वो हमारी बनेगी यहाँ पे बिहाइंड द मिरर। कहाँ बनती है, बिहाइंड द मिरर बनती है। बिहाइंड द मिरर इसलिए बनती है क्योंकि जो हमारा plane मिरर है वो एक तरह का वर्चुअल इमेज बनाता है, ना कि रियल इमेज बनाता है। इसलिए जो भी हमारी plane मिरर पे ऑब्जेक्ट बनता है, जो उसकी एक्चुअल इमेज बनती है वो यहाँ पे बिहाइंड द मिरर ही बनती है और सेम डिस्टेंस पे बनती है। जिसके कि यहाँ पे जो इसका डिस्टेंस मान लो, अगर यहाँ पे एक मीटर यहाँ पे इसका डिस्टेंस होता तो इमेज भी हमारे इसके पीछे एक मीटर पे ही बनेगी। वो हम इसके यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स में पढ़ लेंगे। अभी हम यहाँ पे देखते हैं कि जो इमेज है वो कैसे बन रही है। तो यहाँ पे ऑब्जर्वर से हम यहाँ पे एक वर्चुअल लाइन लेके जाएँगे और इसको आपस में ज्वाइन कर देंगे। ये हमारे यहाँ पे क्या है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो ग्रे कलर के, ये यहाँ पे क्या जा रही है, एक वर्चुअल लाइन जा रही है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक वर्चुअल लाइन ड्रॉ कर देंगे। और ये ध्यान में रहना चाहिए आपके कि जो हमारा ऑब्जेक्ट बिल्कुल सामने ही हमारी जो इमेज बनती है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ऑब्जेक्ट हमारा अपर साइड में है और जो इसकी इमेज है वो भी यहाँ पे क्या बन रही है, अपर साइड में ही बन रही है और उतनी ही दूरी पे बननी चाहिए। तो जब भी हम ये डायग्राम बनाएँगे यहाँ पे FormationOfImage in a plane mirror, तो हमें ये ध्यान में रखना है कि ऑब्जेक्ट के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में बननी चाहिए और बिल्कुल ही सेम डिस्टेंस पे बननी चाहिए। तो अब ये हमारा क्या है, ये तो हमारी रियल रेज थी, ये आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं, ये यहाँ पे हमारे क्या थी, रियल रेज थी। बट जो यहाँ पे इमेज बन रही है इसकी जो रेज है ये यहाँ पे क्या है, वर्चुअल रेज है।
और ये हमने माना है, ये हमने क्या करा है, एज्यूम किया है। जब तो यहाँ पे बिहाइंड द मिरर, क्योंकि बिहाइंड द मिरर तो कोई देख नहीं सकता, ये हमने यहाँ पे क्या किया है, एज्यूम किया है, और जिससे हमें पता चलता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो एक्चुअली बिहाइंड द मिरर बनता है, वो भी सेम डिस्टेंस पे बनता है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा जो इमेज फॉर्मेशन होती है plane मिरर में वो कहाँ पर होती है और कैसे होती है और कैसे इसको यहाँ पे कर सकते हैं। और जैसे कि मैं यहाँ पे एक और आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूँ। मान लो जैसे कि यहाँ पे एक हमारा plane मिरर है, ये हमारा यहाँ पे क्या है, plane मिरर है। और अब की बार मैं ऑब्जेक्ट यहाँ पे दूसरी डायरेक्शन में रखता हूँ। मान लो कि ये हमारा यहाँ पे क्या है, ऑब्जेक्ट है, इसको यहाँ पे बना देता हूँ। यहाँ पे क्या है, हमारा ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट से यहाँ पे क्या होगी, इंसिडेंट रे जाएगी, तो यहाँ पे दो इंसिडेंट रे बना देते हैं। ये हमारा एक हो गया और एक हमारा थोड़ा आगे की साइड जाएगी, तो यहाँ पे कर देते हैं, हमारी दो इंसिडेंट रे बन गई है। फिर ये यहाँ पे क्या करेगी, रिफ्लेक्ट करेगी, तो इसको यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर देते हैं, ये इधर गया और ये इधर चला गया। और यहाँ पे हमारा क्या ऑब्जर्वर है, ये हमारा यहाँ पे क्या होगा, एक ऑब्जर्वर होगा। बट जो इसकी ऑब्जेक्ट की एक्चुअल इमेज बनेगी वो यहाँ पे क्या बनेगी, इसके वर्चुअल लाइन लेंगे। यहाँ पे क्या लेंगे, वर्चुअल लाइन ले लेंगे, और ये वर्चुअल लाइन आपस में जाके हम मिल जाएगी और बिल्कुल ऑब्जेक्ट की सीधी डायरेक्शन में होनी चाहिए। तो होप आपको ये समझ में आ गया हो कि जो ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनेगी वो बिहाइंड द मिरर बनेगी और वो भी सेम सेम डिस्टेंस पे बनेगी। और यहाँ पे हमें बताना था वही कि plane मिरर का जो FormationOfImage है वो यहाँ पे क्या डिस्क्राइब करता है, कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं इसको। होप आपको यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ गई होगी। हम यहाँ पे इसके करेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं। किसकी बात कर लेते हैं यहाँ पे, करेक्टरिस्टिक्स की, कि यहाँ पे इसकी क्या विशेषताएं हैं। तो देखते हैं यहाँ पे इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। पहली जो विशेषता है ये यहाँ पे हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा। क्या बनाएगा हमेशा, ये वर्चुअल इमेज बनाएगा। मतलब एक तरह से जो इमेज बनती है वो अनरियल बनती है। अगर यहाँ पे ऑब्जेक्ट के बिल्कुल सामने बनता है वो यहाँ पे क्या होता है, हमारा रियल रेज कहते हैं या रियल इमेज कह सकते हैं। बट जो हमारी जो मिरर में इमेज बनती है वो एक्चुअली में बिहाइंड द मिरर बनती है, इसलिए हम इसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, वर्चुअल बोलते हैं। सेकंड पॉइंट जो है यहाँ पे वो है बिहाइंड द मिरर। जो हमारी इमेज बनेगी वो एक्चुअली में कहाँ बनेगी, बिहाइंड द मिरर बनेगी। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बिहाइंड द मिरर। थर्ड जो है हमारा यहाँ पे same distance behind the mirror as the object is in front of it. तो यहाँ पे सेम डिस्टेंस पे बनेगी behind the mirror, same distance पे बनेगी बिहाइंड द मिरर। अगर जैसे कि मैंने बताया था कि ऑब्जेक्ट की दूरी यहाँ पे एक मीटर पे है, तो जो इमेज बनेगा हमारा बिहाइंड द मिरर वो भी यहाँ पे क्या होगा, एक मीटर की दूरी पर ही होगा। अब देखते हैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट यहाँ पे बोल रहा है कि same size as the object, same size की बनेगी। सेम साइज की मतलब यहाँ पे एग्जांपल से समझा देता हूँ। मान लो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट का साइज है वो यहाँ पे क्या है, आ, दो फीट का है, टू फीट का यहाँ पे ऑब्जेक्ट का साइज है। तो जो इसकी इमेज बनेगी यहाँ पे plane मिरर पे, उसकी जो साइज होगा वो भी यहाँ पे क्या होगा, टू फीट का ही होगा। तो यहाँ पे सेम साइज की इमेज बनेगी। और फिफ्थ पॉइंट है हमारा यहाँ पे इरेक्ट बनेगी।
इरेक्ट का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि मान लो यहाँ पे एक प्लेन मिरर है और यहाँ पे मैं एक कैंडल रखता हूँ और कैंडल की फ्लेम यहाँ पे क्या है, अपर साइड है। जो इसकी इमेज बनेगी यहाँ पे प्लेन मिरर में, उसकी फ्लेम भी यहाँ पे क्या होगी, अपर साइड में होगी, ना कि डाउनवर्ड साइड। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या बोलता है, इरेक्ट। अपर साइड की जो इमेज बनती है इसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, इरेक्ट बोलते हैं। होप आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। और सबसे लास्ट पॉइंट है हमारे यहाँ पे लेटरली इन्वर्टेड। क्या है यहाँ पे, लेटरली इन्वर्टेड। अब ये यहाँ पे क्या होता है लेटरली इन्वर्टेड, ये भी यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेटरली इन्वर्टेड मतलब यहाँ पे ये होता है कि मान लो कि यहाँ पे एक सामने मिरर है और यहाँ पे तुम यहाँ पे लेफ्ट हैंड यहाँ पे क्या कर रहे हो, अप कर रहे हो। अगर तुम यहाँ पे लेफ्ट हैंड ऊपर दिखाते हो तो मिरर हमें यहाँ पे क्या दिखाता है, राइट हैंड दिखाता है। क्या दिखाता है यहाँ पे, राइट हैंड शो करता है। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, जो मिरर हमें जो भी इमेज दिखाता है वो लेटरली इन्वर्टेड दिखाता है। अगर तुम वहाँ पे लेफ्ट शो करोगे तो राइट दिखाएगा, अगर राइट शो करोगे तो लेफ्ट दिखाएगा। तो आपने यहाँ पे देखा होगा जो यहाँ पे हॉस्पिटल्स की गाड़ियाँ होती हैं उसके आगे जो एंबुलेंस लिखा रहता है वो यहाँ पे उल्टा लिखा रहता है। वो इसलिए ही लिखा रहता है क्योंकि जो हमारा साइड मिरर है वो उसको यहाँ पे सीधा दिखा सके। वो इसी वजह से क्योंकि यहाँ पे लेटरली इन्वर्टेड होता है जो हमारा प्लेन मिरर होता है। क्या होता है हमारा, लेटरली इन्वर्टेड होता है, क्योंकि यहाँ पे जो राइट हैंड हम ऊपर करते हैं तो वहाँ पे लेफ्ट हैंड दिखाता है, और जो यहाँ पे हॉस्पिटल्स की गाड़ी पे एंबुलेंस उल्टा लिखा रहता है वो हमें यहाँ पे सीधा दिखाता है, और जिससे हमें यहाँ पे पता चल जाता है कि पीछे एंबुलेंस आ रही है और हम उन्हें यहाँ पे साइड दे सकें। अगर वो यहाँ पे उल्टा नहीं लिखेंगे, अगर वो सीधा लिखेंगे तो हमें मिरर में वो उल्टा दिखाई देगा, जिसकी वजह से हमें पता नहीं चलेगा जो पीछे गाड़ी है वो एंबुलेंस की है या कोई और है। तो इस तरह से यहाँ पे लेटरल इन्वर्ट की प्रॉपर्टीज़ आप डिफाइन कर सकते हो। होप आपको यहाँ पे ये टॉपिक पूरे अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। हम यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक।